अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Real Beauty Secrets. कैसे हैं फ्रेंड्स आप सब? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स आज हम क्रेलॉन पे कंप्लीट रिव्यू देंगे, जिसमें मैं आपको प्राइजेस, समर बेसेस और जो विंटर के लिए बेस यूज़ होती हैं उनकी प्राइस भी शेयर करूँगी आपके साथ, और इसके अलावा प्राइमर वगैरह जो इसकी कंप्लीट रेंज है वो आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ। मैंने आपको अपनी लास्ट शॉपिंग वीडियो में आपको बताया था कि मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर करने वाली हूँ, तो आइए मैं अब इसके मुतालिक आपको बताती हूँ। ये क्रेलॉन का प्राइमर है, ये नॉर्मल टू ड्राई स्किन के लिए है। ये आप विंटर में यूज़ कर सकते हैं। इसको मैं थोड़ा सा अप्लाई भी आपको स्किन पे करके दिखाती हूँ। बहुत इसकी स्मूथ और फाइन फिनिशिंग है, पोर्स को बिल्कुल अच्छे से फिलअप कर दे। ये जेल फॉर्म में है और इसको अप्लाई करना भी बहुत इजी है, बहुत मज़े से अप्लाई हो जाता है। बिल्कुल थोड़ी सी इसकी हमने क्वांटिटी लेनी है और ये पूरे फेस पे हमारे अप्लाई हो जाएगा। सबसे पहले हमने प्राइमर यूज़ कर लिया, उसके बाद अब हमें ज़रूरत है कि हम बेस लगाते हैं। अब वो डिपेंड करता है कि टीवी पेन स्टिक लगा रहे हैं या हम फाउंडेशन यूज़ करेंगे। तो अब मैं आपको वो भी बताती हूँ कि टीवी पेन स्टिक किस स्किन के लिए है और जो फाउंडेशन है वो किस स्किन के लिए है। उससे पहले मैं आपके लिए जो समर के लिए ऑयली स्किन के लिए प्राइमर है वो दिखा दूँ। ये बिल्कुल पाउडर फॉर्म में है। इसे हमने अच्छे से जैसे लूज़ पाउडर वगैरह पूरी स्किन पे अप्लाई कर लेते हैं, ब्रश के साथ या स्पॉन्ज के साथ इसको अच्छे से हमने फेस पे अप्लाई कर लेना है। और ये हो गया हमारी ऑयली स्किन के लिए, स्वेट के लिए और समर के लिए ये प्राइमर हो गया। ये भी हम लेंगे और ये हमारे पोर्स को बिल्कुल ब्लॉक कर देगा, स्वेट बिल्कुल रुक जाएगा और ऑयल भी। ये इसका लूज़ पाउडर है, ये हम बेस अप्लाई करने के बाद इसको यूज़ करते हैं। अब मेन जो हमारा टॉपिक है, हम लोग अपने बेस की तरफ आते हैं। इसमें डिफरेंट कलर्स आते हैं। ये कलर आप अपने अपने कॉम्प्लेक्शन के मुताबिक सेलेक्ट करना है। आपका जैसे कॉम्प्लेक्शन है आप सेम उसके मुताबिक लें, या अगर आप फेयर लेना चाहते हैं तो वन टोन लाइटर आप लेंगे। इसकी प्राइस ट्वेंटी नाइन फिफ्टी है। प्राइमर की भी यही प्राइस है ट्वेंटी नाइन फिफ्टी, और ऐसे ही लूज़ पाउडर की भी यही प्राइजेस हैं। चलें अब हम आ जाते हैं टीवी पेन स्टिक की तरफ। ये basically oily to normal skin के लिए है। मेरे स्किन कम्प्लेक्शन पे एफ़ वन बिल्कुल सेट आता है, तो मैं आपको वही दिखाती हूँ। उसके अलावा जो हमारी ज़्यादा एशियन स्किन पे यूज़ होता है एफ़ एस फोर्टी फाइव है, और उसके अलावा एफ़ वन है, और फेयर स्किन में ये आता है एफ़ वन और आइवरी। अभी मैं आपको अपने स्किन टोन के मुताबिक एफ़ वन दिखाने लगी हूँ। इसको मैं प्राइमर के ऊपर ही यूज़ करूँगी।
और टीवी पेंट स्टिक समर में भी बहुत अच्छा लुक देती है। प्राइमर के बाद जैसे ही आप ये टीवी पेंट स्टिक लगाएंगे तो ये अच्छी रहेगी आपके लिए। और फाउंडेशन जैसा कि आप जानते हैं कि ड्राई स्किन के लिए ज़्यादा अच्छा है और विंटर में ये अच्छा रहेगा आपके लिए फाउंडेशन में। इसके बाद टीवी पेंट स्टिक के बाद अब आपकी अपनी चॉइस है कि आप थोड़ा हैवी लुक चाह रहे हैं बेस में या थोड़ा लाइट चाह रहे हैं। अगर तो आप लाइट चाह रहे हैं तो इसके बाद आप फेस पाउडर डायरेक्ट अप्लाई कर लेंगी। इसकी भी प्राइस इस वक्त ट्वेंटी नाइन फिफ्टी है। इसके रेट्स चेंज होते रहते हैं। फ़िलहाल जो इसका रेट है वो ट्वेंटी नाइन फिफ्टी है। अच्छा जी, तो अब बेस पे डिस्कस हो गया। जैसा कि फाउंडेशन अगर आप लगाना चाहें, अगर आपकी ड्राई स्किन है या विंटर है तो आप इसी में फाउंडेशन ले लें। और अब कॉम्पैक्ट पाउडर की तरफ हम चलते हैं, वो मुझे एस टी का ज़्यादा पसंद है। कॉम्पैक्ट पाउडर ले लें या जो आप इसमें ड्यूल फेस पाउडर है आप वो ले लें। ड्यूल का ये है, ट्विन ड्यूल ट्विन का ये है कि आप एज आ उसे पैन केक भी यूज़ कर कर सकते हैं वेट स्पॉन्ज के साथ, और अगर नहीं तो आप उसको ड्राई भी यूज़ कर सकते हैं। कॉम्पैक्ट पाउडर लगा के तो आपकी जो बेस है वो कंप्लीट है। अब आप बाकी अपना मेकअप कर सकते हैं। ड्यूल में भी आप जो भी आप अपना बेस का शेड लें वही आप अपने कॉम्पैक्ट या ट्विन फेस पाउडर में आप वही शेड सेलेक्ट कर लें। ये मैं एस टी का ज़्यादा यूज़ करती हूँ। आपकी खुद की चॉइस है कि आप क्रायलॉन में लेना चाहेंगे या थोड़ा इसका चेंज करना चाहेंगे ब्रांड। उसके अलावा अब आ जाते हैं बीबी क्रीम और सीसी, ये एस टी की है। अब ये जो हम नॉर्मल रूटीन में बेस बनाते हैं, जैसे गर्ल्स जॉब पे जाती हैं, यूनिवर्सिटी जाती हैं, उनको चूँकि डेली बेस पे मेकअप करना होता है तो वो डेली प्रॉपर एक बेस नहीं बना सकते, उनके पास इतना टाइम नहीं होता। और उसके अलावा वैसे भी हमें एस पी एफ़ जो है सन प्रोटेक्ट भी चाहिए, तो उसके लिए हमें बीबी क्रीम वगैरह या ऐसा ही कुछ यूज़ करना पड़ेगा। ये कॉम्पैक्ट पाउडर की आप फिनिशिंग चेक कर लें ताकि आपको अपने लिए बाय करने में थोड़ी आसानी हो जाए। यहाँ पे टेस्टर वगैरह मौजूद होते हैं, आप ट्राई करके देख लिया करें। अगर आपको अच्छा लगे उस टाइम पे तो ठीक है। वहाँ पे सेल्स गर्ल भी होती हैं जो आपको अच्छे से गाइड कर देती हैं। वैसे आप कोशिश करें कि आपको ख़ुद से अपनी परचेजिंग आनी चाहिए। ये एफ़ वन का ही शेड मैं आपको कॉम्पैक्ट पाउडर में भी दिखा रही हूँ।
अच्छा, अब हम आ जाते हैं बीबी क्रीम की तरफ, वो मैं आपको यूज़ करके दिखाती हूँ। वो जैसा कि मैं आपको बता रही थी कि डेली बेस पे जब हमें बेस बनाना होती है तो उसके लिए हमें ये इस टाइप की फाउंडेशन या कह लें कि बीबी क्रीम वगैरह ठीक रहती है। इसमें एस पी एफ फिफ्टीन मौजूद है जो कि आपको सन से भी प्रोटेक्ट रखेगी। सन के लिए हमें सन ब्लॉक वगैरह यूज़ करना पड़ता है, लेकिन जब आप ये यूज़ करेंगे तो उसमें आपको सन ब्लॉक की ज़रूरत नहीं रहेगी, इसमें वो भी मौजूद है। तो इसके अलावा ये एक फाउंडेशन प्रॉपर एक बेस बन जाती है। इसके साथ आप अपना लाइट सा मेकअप करें और आपकी लुक कंप्लीट है। इससे बहुत अच्छी ग्लोइंग लुक आती है और ये आपके पोर्स को भी साथ ही ब्लॉक कर देती है। इसमें प्राइमर भी मौजूद है, मतलब इसके साथ हमें प्राइमर यूज़ नहीं करना पड़ता, लेकिन अगर आप फिर भी कोई स्प्रे फॉर्म में प्राइमर यूज़ करना चाहें तो आप वो कर सकते हैं। अगर आप वो भी नहीं करना चाहते तो आप रोज़ वाटर से शावर करें और उसके बाद आप अपनी ये बीबी क्रीम अप्लाई करें तो आपका वो एक प्रोटेक्ट भी बन जाएगा, जैसे हम एज अ प्राइमर यूज़ करते हैं, और आपकी एक बड़ी अच्छी फ्रेश सी लुक आएगी। इसकी प्राइस इस वक्त मार्केट में फिफ्टीन फिफ्टी रुपीज़ है। इसके बाद अब आप फेस पाउडर यूज़ करें और आपकी बेस कंप्लीट है। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपकी आपके लिए ये वीडियो बहुत यूज़फुल रही होगी। तो आप काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन के साथ अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो। उसके अलावा वीडियो को प्लीज़ लाइक किया करें, कमेंट में अगर आप मज़ीद कुछ डिस्कस करना चाहें, कुछ पूछना चाहें तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूँगी। तो फ्रेंड्स, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं नेक्स्ट इंशाल्लाह किसी अच्छी सी वीडियो में।